हेलो दोस्तों, स्टडी Glows में आपका स्वागत है। तो आपको ये देख के मालूम पड़ गया होगा कि आज हम कौन सी सीरीज स्टार्ट करने वाले हैं। जी हाँ, national parks Of India आज हम पढ़ेंगे। ये सीरीज हम बहुत जल्दी खत्म करेंगे और इसमें हम लोग आपको state wise national park cover करवाएंगे। सबसे पहले हम अपने साउथ इंडिया के national park को कवर करवाएंगे स्टेट वाइज। सबसे पहले हम पढ़ेंगे तमिलनाडु के national park, उसके बाद हम पढ़ेंगे कर्नाटक के national park, फिर केरला के, फिर आंध्र प्रदेश के, फिर तेलंगाना के। ठीक है, ऐसे करते करते हम साउथ इंडिया के national park जो है वो दो तीन दिन में खत्म कर देंगे। उसके बाद हम नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स के national park पढ़ेंगे। यही दो रीजन से जो है क्वेश्चन आते हैं यूपीएससी में और पीसीएस में भी, क्योंकि यहाँ के national park जो है हमेशा कहीं ना कहीं न्यूज में रहते ही रहते हैं। तो सबसे पहले हम साउथ इंडिया कवर करेंगे। देखिए, national park बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, खासकर यूपीएससी एग्जाम के लिए। इस बार मालूम हुआ यूपीएससी में चार से पांच क्वेश्चन national park से पूछे गए थे और पिछले साल भी दो क्वेश्चन आए थे, उसके पिछले साल तीन क्वेश्चन आए थे। तो ऐसे ऐसे करते करते national park से हर साल क्वेश्चन पूछे जाते हैं। उसका एक बहुत बड़ा कारण है क्यों आईएफएस का, इंडियन फॉरेस्ट सर्विस का एग्जाम जो है वो सिविल सर्विस के साथ में होता है। इस वजह से national park से जो क्वेश्चन बहुत सारे आते हैं, तो इसीलिए हमने national park की सीरीज लेके आए हैं ताकि आपका कोई भी क्वेश्चन मिस ना हो। और जितने भी national park हम इसमें कवर करवा रहे हैं वो मोर देन सफिशियंट है, क्योंकि यही national park जो है वो पूरे साल न्यूज में रहते हैं और यहीं से क्वेश्चन आएंगे भी। और national park में आपको दो चीजें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है पढ़ना। एक तो उसकी लोकेशन, लोकेशन तो भैया बहुत इंपॉर्टेंट है, वो तो पढ़ना ही पढ़ना पड़ेगा क्योंकि उससे मैच द फॉलोइंग करवाती है यूपीएससी। दूसरा क्या होता है, आपको वहां पे कौन कौन से एनिमल्स मिलते हैं, ठीक है, कौन सा कुत्ता, बिल्ली, भैंस, गीदड़ ये सब मिल रहा है, ये सब भी यूपीएससी पूछता है। ठीक है, इस बार भी आपको मालूम होगा कि यूपीएससी ने पूछे थे और अगले साल भी पूछेगा भैया भैंस बताओ कहाँ मिलता है, गीदड़, कुत्ता, बैल ये सब कहाँ से मिलता है, तो ये सब भी आपसे पूछा जाएगा। मानता हूं याद करना बहुत मुश्किल है, रटना बहुत मुश्किल है, लेकिन एटलीस्ट आपको लोकेशन तो उसकी याद होनी चाहिए। ठीक है, एनिमल्स तो मुश्किल है आपको, मानता हूं रट नहीं पाओगे इतना, लेकिन तब भी जो इंपॉर्टेंट जो national park पूरे साल न्यूज में रहते हैं उसकी एटलीस्ट आपको एनिमल्स जो है वो याद कर लेना। ठीक है, तो चलिए लेक्चर स्टार्ट करते हैं। तमिलनाडु के national park पढ़ेंगे पहले। ये देखिए, सबसे पहले मुकुर्ती national park हम देखेंगे। सबसे पहले इसका मैप देखिए, ये आपका मुकुर्ती national park, ये तमिलनाडु में लोकेटेड है, नीलगिरी पठार के वेस्टर्न कॉर्नर पे ये लोकेटेड है। ये national park 78.46 किलोमीटर लंबा है ये। और पहले इस national park का नाम जो था वो नीलगिरी तहर national park रखा गया था, क्योंकि ये बनाया गया इसलिए था ताकि नीलगिरी तहर जो है उसको प्रोटेक्ट किया जा सके। और नीलगिरी तहर आपको मालूम है ये स्टेट एनिमल है तमिलनाडु का, और ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, तो इसीलिए इसको प्रोटेक्ट करने के लिए national park बनाया गया था। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है नीलगिरी तहर, ये आपको याद होना चाहिए। अभी मैं स्पीशीज की भी आपके सामने लेके आऊंगा, एनिमल्स की सीरीज भी लेके आऊंगा।
तो आपको उसमें सारे बताया जाएगा, नीलगिरी तहर कौन से कैटेगरी में आता है आईयूसीएन की, सब कुछ आपको बताया जाएगा, ठीक है। ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के बारे में बताऊंगा, सब बताऊंगा। पहले ये national park जो है जल्दी खत्म करेंगे, ठीक है। तो ये तमिलनाडु में लोकेटेड है। अब इसको थोड़ा डिटेल में देखते हैं। ये देखिए, ये है अपना Mukurthi national park. Mukurthi national park जो है 78.46 किलोमीटर लेंथ है इसकी। ये एक प्रोटेक्टेड एरिया है। ये नीलगिरी पठार के वेस्टर्न कॉर्नर पे लोकेटेड है, जो कि ओक्टाकुमुंड हिल, ओक्टाकुमुंड हिल क्या है, ऊटी है ये, ठीक है, ये ऊटी है, ठीक है। ओक्टाकुमुंड हिल जो है वो ऊटी है। तो ऊटी के वेस्ट में लोकेटेड है नीलगिरी पठार। और ऊटी कहां पे लोकेटेड है, तमिलनाडु के नॉर्थ वेस्टर्न कॉर्नर पे ऊटी लोकेटेड है, ठीक है। तो समझ गए, तो नीलगिरी पठार के वेस्टर्न कॉर्नर पे ये मुकुर्ती national park लोकेटेड है और तमिलनाडु में, तमिलनाडु का national park है ये। और पार्क जो है उसको क्रिएट किया गया था, क्यों? क्योंकि नीलगिरी तहर को प्रोटेक्ट करने के लिए, इस वजह से इस पार्क को क्रिएट किया गया था। नीलगिरी तहर आपको मालूम है स्टेट एनिमल है तमिलनाडु का, ये स्टेट एनिमल है तमिलनाडु का। तो इसको प्रोटेक्ट करने के लिए ये national park जो है क्रिएट किया गया था। देखिए इस पार्क में घास के मैदान और झाड़ियों से घिरी झाड़ियों की विशेषता है, जो कि उच्च वर्षा वाले उच्च ऊंचाई वाले क्षेत्र में जो ठंड से घिरे तापमान और तेज हवाओं के साथ होती है। अब एनिमल्स देखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये आप जैसे रॉयल बंगाल टाइगर और एशियन एलिफेंट और नीलगिरी तहर तो इंपॉर्टेंट है ही भैया। इस बार क्वेश्चन आ सकता है यूपीएससी में, समझ जाना, क्योंकि ग्रेट इंडियन बस्टर्ड भी बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इस बार इससे क्वेश्चन पूछा गया था। तो नीलगिरी तहर से इस बार क्वेश्चन आ सकता है और ये यहां से भी क्वेश्चन आएगा ही आएगा, ठीक है, ठीक है। तो रॉयल देखिए यहाँ पे एनिमल्स कौन से मिलते हैं, royal Bengal tiger, Asian elephant, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट वही है नीलगिरी तहर, ठीक है। पार्क का नाम ही पहले नीलगिरी तहर national park था, बाद में इसको बदल के मुकुर्ती national park रखा गया, तो यहां से भी क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। अब पार्क जो है वो पार्ट है Nilgiri bio reserve, Nilgiri bio reserve का भी ये पार्क जो है पार्ट है, जो इंडिया का पहला इंटरनेशनल बायो रिजर्व है। अब ये क्या है, ये यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भी ये लिस्ट है मुकुर्ती national park. 1 जुलाई 2012 में इसको लिस्टेड आउट किया गया था वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भी। तो ये दोस्तों ने देखा मुकुर्ती national park, ठीक है। अब सबसे इंपॉर्टेंट यही है नीलगिरी तहर इंपॉर्टेंट है, तो ये एक एनिमल याद कर लो आप, है ये तो एक ही है यार, ये तो याद ही हो जाएगा इसमें है। और बाकी हम लेके आएंगे एनिमल्स की भी। उसके बाद ये वर्ल्ड हेरिटेज, ये भी इंपॉर्टेंट तर्क है, वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भी इसका ये लिस्ट में है, वर्ल्ड हेरिटेज साइट लिस्ट में भी मुकुर्ती national park आता है। अब हम देखते हैं guindy national park. देखिए guindy national park जो है ये भी एक प्रोटेक्टेड एरिया है तमिलनाडु का, और ये चेन्नई में लोकेटेड है, ठीक है। और ये आठवां सबसे छोटा national park है इंडिया का, और ये उन national parks में से आता है जो कि सिचुएटेड है सिटी के अंदर ही, जो कि सिटी के अंदर ही ये लोकेटेड है, ये national park चेन्नई में ही लोकेटेड है national park. अब देखते हैं इसका मैप, ये देखिए गुंडी, ये है guindy national park और ये चेन्नई में ही लोकेटेड है, तमिलनाडु का national park है ये, तमिलनाडु में है। और चेन्नई आपको मालूम है तमिलनाडु कैपिटल है। और ये प्रोटेक्टेड एरिया है, ठीक है, ये प्रोटेक्टेड एरिया, देखिए इतना इंपॉर्टेंट national park नहीं है, छोटा national park है तो बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है ये।
देखिए guindy national park जो है, ये पार्क जो है राजभवन के आसपास के मैदान का एक विस्तार है, जिसे पहले भारत के तमिलनाडु के राज्यपाल के आधिकारिक निवास स्थान गुंडी लॉज के रूप में भी जाना जाता था, ठीक है। और यह सुंदर वनों से को घेरते हुए, जमीनों, झीलों और नालों को घेरते हुए गवर्नर की संपत्ति के अंदर तक फैला हुआ है। तो ये देखिए, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको काट ही दो, इसमें कुछ नहीं है, तो मैंने ऐसे ही बता दिया, ये सब मत पढ़ने लगना, इसमें कुछ नहीं है, बस आपका ये इंपॉर्टेंट है, इतने बस लाइन इंपॉर्टेंट है ये, और ये सब इंपॉर्टेंट नहीं है। अब देखिए इस पार्क में ड्राई एवरग्रीन स्क्रब मिलता है, थॉर्न फॉरेस्ट मिलते हैं, ग्रासलैंड्स है, और 350 स्पीशीज हैं प्लांट्स की। इसमें श्रब्स आते हैं, क्लिम्बर्स आते हैं, हर्ब्स आते हैं, ग्रासेस आते हैं, ये सब इंपॉर्टेंट नहीं है यार, तो याद ही नहीं कर पाओगे, पहली बात तो ये है, ठीक है। यहाँ पे बहुत तरह के ट्रीज मिलते हैं, इसमें शुगर एप्पल ट्री, अटलांटिया और वुड एप्पल, नीम, ये सब ट्रीज मिलते हैं यहाँ पे। इंपॉर्टेंट नहीं है, तैयार नहीं कर पाओगे, ट्रीज फीज इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। इसमें 150 स्पीशीज बर्ड्स की रहती हैं, तो 150 से अधिक प्रजातियां यहाँ पे मिलती हैं। और दूसरी बात यह है कि ब्लैकबक के लिए इस आवास को संरक्षित करने के लिए पार्क में लगभग एक छठ, एक वन सिक्स्थ हिस्से को खुली घास के मैदान के रूप में छोड़ दिया गया है। हालांकि ब्लैकबक और स्पॉटेड डियर जो है, इन दोनों की प्रजातियां इनके नेचुरल हैबिटेट है ग्रासलैंड में, ठीक है। उसके बाद स्पॉटेड डियर जो है झाड़ियों को पसंद करते हैं और झाड़ी के साथ कवर भूमि में समायोजित कर सकते हैं, ठीक है। तो ये दोस्तों आपका क्या था, guindy national park. ये तो इंपॉर्टेंट नहीं है यार guindy national park, ये न्यूज व्यूज में रहता नहीं, छोटा national park है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है ये खासकर। अब पार्क जो है दोनों एक्साइटो और इंसाइटो कंजर्वेशन है। अब एक्साइटो कंजर्वेशन क्या होता है? एक्साइटो कंजर्वेशन जो होता है मतलब जो एनिमल्स होते हैं उनको उनके नेचुरल हैबिटेट के बाहर उनको कंजर्वेशन किया जाता है, ठीक है। जैसे मान लीजिए एनिमल है तो उनका उनके नेचुरल हैबिटेशन जो होता है उनके नेचुरल हैबिटेशन के बाहर उनको कंजर्व किया जाता है। इन साइटो का मतलब क्या होता है कि उनको उनके नेचुरल हैबिटेशन के अंदर ही उनको कंजर्व किया जाता है। तो ये होता है एक्साइटो। मतलब क्या होता है एक्साइटो का कि एनिमल्स को उनके नेचुरल हैबिटेशन के बाहर उनका कंजर्व, कंजर्वेशन होता है। इंसाइटो का मतलब क्या होता है, नेचुरल हैबिटेशन के अंदर एनिमल्स का कंजर्वेशन होता है, ठीक है। और यहाँ पे 400 ब्लैक बक्स है, 2000 स्पॉटेड डियर्स है, 24 जैकल्स है, और स्नेक्स की वैरायटी मिली, गेकोस की वैरायटी, टॉर्टोइज 130 स्पीशीज जो है बर्ड्स की है, 14 स्पीशीज मैमल्स की है, ये सब है। ये तो इंपॉर्टेंट नहीं है यार। हाँ ये दे-, ये भी यार देखो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, national park इंपॉर्टेंट नहीं है। यहाँ ग्रास हॉपर्स मिलते हैं, आंट्स मिलती है, टर्माइट्स मिलते हैं, crabs, snails, slugs, scorpions, mites, earthworms, millipedes, like ये सब यहाँ पे मिलते हैं, ठीक है। तो ये हमने देखा guindy national park. अब इंपॉर्टेंट है मुदुमलाई national park, ये इंपॉर्टेंट है। देखिए मुदुमलाई national park जो है इंपॉर्टेंट है, और मुदुमलाई national park ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी है और इसको टाइगर रिजर्व भी डिक्लेयर किया गया है। पहले इसका मैप देखिए, देखिए ये है Mudumalai national park and wild life sanctuary, ठीक है। ये नीलगिरी हिल्स के वेस्टर्न नॉर्थ वेस्टर्न साइड पे लोकेटेड है, तमिलनाडु स्टेट पे, ठीक है। तमिलनाडु स्टेट के नीलगिरी हिल्स के वेस्टर्न साइड पे, ये नॉर्थ वेस्टर्न साइड पे ये लोकेटेड है। अब ये नॉर्थ वेस्टर्न साइड पे लोकेटेड है नीलगिरी डिस्ट्रिक्ट में, जो कि तमिलनाडु की एक सिटी है कोयम्बटूर, वहां से 150 किलोमीटर नॉर्थ वेस्ट पे है नीलगिरी डिस्ट्रिक्ट, वहां पे है नीलगिरी हिल्स, वहीं पे ये लोकेटेड है national park, और ये टाइगर रिजर्व भी है, ठीक है। अब ये बाउंड्री शेयर करता है कर्नाटक और केरला के साथ, और सेंचुरी जो है वो डिवाइडेड है पांच रेंजेस में। एक है मसीनागुड़ी, थेपाकाड़ू, मुडुमलाई, कारगुड़ी, नेलाकोटा। तो ये पांच रेंजेस में डिवाइडेड है। इसकी लोकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आप अपने नोट्स में कवर कर लेना। और ये, ये दो, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बाउंड्री किसका शेयर करता है ये, ठीक है। तो ये तो देख ही चुके हैं Mudumalai wildlife sanctuary and national park. और ये भी एक प्रोटेक्टेड एरिया है, यहाँ पे इंडेंजर और वनरेबल स्पीशीज का घर है। यहाँ पे आपको मिलेंगे Indian elephant, Bengal tiger, tiger, gaur. Gaur भी एक लार्जेस्ट, वर्ल्ड का लार्जेस्ट बोवाइन है, ठीक है। गौर भी इंपॉर्टेंट है, ये भी इस बार यूपीएससी में पूछ सकते हैं। तो ये भी वर्ल्ड का लार्जेस्ट बोवाइन है गौर, और इंडियन लेपर्ड, ठीक है। ये स्पीशीज यहाँ पे मिलती है, ये एनिमल्स यहाँ पे देखने को मिलते हैं हम लोग को। ये चार है तो ये तो याद हो जाएगा आप लोग को, खासकर गौर तो न्यूज में रहता ही है, तो ये लार्जेस्ट बोवाइन है, तो ये तो आपको याद होएगा, तो यहां से क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। और यहाँ पे टोटल 266 स्पीशीज है बर्ड्स की सेंचुरी में। अब ये सब मत पढ़ना। और ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। और इंडियन व्हाइट रम्ड वल्चर और लॉन्ग बिल्ड वल्चर भी यहाँ पे हम लोग को देखने को मिलते हैं। तो ये था मुडुमलाई national park. उसके बाद यहाँ पे डोमिनेंट हैबिटेट भी पाया जाता है मुडुमलाई national park में। यहाँ पे हम लोग को ट्रॉपिकल मॉइस्ट फॉरेस्ट है, ट्रॉपिकल ड्राई फॉरेस्ट है और स्क्रब फॉरेस्ट है। ये सारे फॉरेस्ट जो है यहाँ पे पाए जाते हैं। अब देखो ये सब national park ना एक बार घूम के आना, या यूपीएससी निकाल लेना या पीसीएस एग्जाम निकाल लेना, या जो भी एग्जाम तुम्हें जहाँ पे जो एग्जाम देना है वो एग्जाम निकाल लेना, तो इन सारे national park पे घूम के आना, बहुत है मजा आएगी एकदम, नेचर का एकदम नेचुरल मजा आएगी, एकदम मजा आ जाए, मंत्र मुग्ध हो जाओगे एकदम, ठीक है। बहुत बढ़िया जगह है एकदम जाना। तमिलनाडु वैसे है ही बहुत खूबसूरत भैया, साउथ बहुत खूबसूरत जगह है। साउथ जाना एकदम कहोगे अरे वाह क्या बढ़िया स्टेट है, एकदम जाना मजा आ जाएगा एकदम, ठीक है। अब देखो भैया आखिरी national park है अपना Gulf of Mannar marine national park. देखिए Gulf of Mannar, Mannar marine national park जो है ये भारत का एक प्रोटेक्टेड एरिया है, जिसमें हिंद महासागर में मन्नार की खाड़ी में 21 छोटे द्वीपों और कोरल रीफ्स का समावेश है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। और पार्क में बहुत ज्यादा हम लोग को डाइवर्सिटी देखने को मिलती है, बहुत सारा तरह तरह के प्लांट्स हैं यहाँ पे, एनिमल्स हैं मरीन इंटरटाइडल और शोर हैबिटेट के पास। यहाँ पे पब्लिक एक्सेस भी बहुत है, बहुत सारे लोग यहाँ पे साल में विजिट करते हैं, ठीक है। बहुत सारे लोग जो है पार्क में विजिट करते हैं। और ये है मरीन national park आपका, ये है आपका Gulf of Mannar national park, और ये भी तमिलनाडु में लोकेटेड है, ठीक है।
तो आगे देखते हैं हम लोग, पार्क में आपके एस्चुरीज हैं, मड फ्लैट्स हैं, बीचेस हैं, फॉरेस्ट है, शोर एनवायरनमेंट के पास। और ये इंक्लूड करता है मरीज को मरीन कंपोनेंट, जैसे कि कोरल रीफ्स। कोरल रीफ्स अभी मैं एनवायरनमेंट का एक सीरीज लेके आऊंगा तो उसमें बताऊंगा कोरल रीफ्स, ठीक है। सीवीड कम्युनिटीज, सी ग्रासेस मिलते हैं, सॉल्ट मार्शेस मिलते हैं, मैंग्रोव्स मिलते हैं। स्पीशीज कौन कौन सी मिलती है? राइजोफोरा, एविसीनिया, ब्रुगायरा, सेरलोप और लुमनिटजेरा, ये आपकी यहाँ पे स्पीशीज मिलती है। ये इंपॉर्टेंट है, ये एक बार आप देख लेना। उसके बाद वेजिटेशन जो है, यहाँ पे आपके वनरेबल मरीन मैमल भी है, जैसे डुगोंग। डुगोंग आपको, डुगोंग आपको मालूम है एक सी काऊ है, ठीक है, ये एक सी काऊ है, ये हर्बीवोरस एनिमल है डुगोंग। ये इंडेंजर्ड ग्रीन टर्टल्स यहाँ मिलते हैं, वनरेबल ओलाइव रिडले टर्टल्स मिलते हैं, ठीक है, ओलाइव रिडले टर्टल्स भी यहाँ पे देखने को मिलते हैं अपने को। तो ये दोस्तों हमने देखा अपना क्या तमिलनाडु के national parks, ठीक है। कल जो है हम कोशिश करेंगे कि साउथ इंडिया की सारी स्टेट्स के national park कवर कर दें, ठीक है। तो ये था तमिलनाडु के सारे national park कवर किए हैं। इधर इसके अलावा इसके आगे से क्वेश्चन नहीं आएगा तमिलनाडु का, अगर national park कोई भी पूछा जाता है। खासकर आपको बता दे रहा हूं, एक ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट national park है, और आपका ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, और ये मुकुर्ती national park, क्योंकि ये इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि नीलगिरी तहर यहाँ का स्टेट एनिमल है तमिलनाडु का, और पहले इसका नाम ही नीलगिरी तहर national park था, तो नीलगिरी तहर से पूछा जा सकता है और मुकुर्ती national park से तो पूछेंगे ही पूछेंगे। तो ये बहुत, अब ये यूपीएससी आपसे पूछ सकती है नीलगिरी तहर कौन से national park में मिलता है, तो ये सब क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो मुकुर्ती national park, ये आपके चार में से तीन बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ये आप आराम से उसको देख लेना। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट मैंने बताया ना, लोकेशन बहुत इंपॉर्टेंट होती है, कौन कौन सी एनिमल्स यहाँ पे मिलते हैं। तो यही दोस्तों लेक्चर था, अगली वीडियो के लिए बहुत जल्द मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।